नमस्कार प्यारे दोस्तों स्वागत है आप लोग का आपके अपने चैनल IES Vision में और आज हम लोग बात करने वाले हैं Center State Relations की उसमें भी Legislative Relations को हम लोग आज डिसकस करेंगे ते कि तीन टाइप के Relations हम लोग देखेंगे एक तो हो गया आपका Legislative जिसको आज डिसकस करना है आज क पार्ट 11 पे हम लोग आ चुके हैं, बहुत इंट्रस्टिंग डिसकर्शन होगा, देखेंगे कि सेंटर स्टेट रिलेशन में जो डॉमिनेंस हैं, वो किसका रहेगा, किसको दिया गया है, और या फिर स्टेट अगर डॉमिनेट करता है, इन सब के बारे में हम लोग जानने बाले हैं, यह शुरू करते हैं, तो इसमें जो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं, कुछ पार्लेमेंट के उपर यह पावर बिस्टॉ की गई है, बाइदा कॉंस्टिटूशन अफ इंडिया, कि वो चाहे, तो पूरे के पूरे कांट्री के लिए या फिर किसी एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक रीजन आफ दे कांट्री के लिए लोग लेके आना चाहता है, लेके आ रूल्स दिये गए लॉज ये एप्लिकेबल होंगे बिहार की टेरिट्री में ही, वो राजस्थान में एप्लिकेबल नहीं होंगे, लेकिन जो पार्लेमेंट द्वारा ये यूनियन गॉवर्मेंट द्वारा बनाए गए फिरिम किये गए लॉज होंगे, लेजिसलेशन अगर वो चाहें तो बिहार के लिए भी specific बना सकते हैं मामले कुछ चुनिदा है उनको हम लोग देखेंगे उसके अलावा ये भी सवाल उठता है कि क्या Parliament जो है वो state के लिए laws बना सकता है बना सकता है तो कुछ एक matters है specifically union list, state list, concurrent list आगे चलके हम देखेंगे जिसमें ये provisions हैं स सारे के सारे उसके लावा एक और important features कुछ ऐसा है कि जो Indians हैं वो सिर्फ और सिर्फ भारत में ही नहीं रहना है भारत वर्ष के बाहर भी कुछ लोग अपनी आजीवी का रोजगार के लिए बाहर रहना पढ़ रहा है विदेशों में रहना पढ़ रहा है या फिर बाहर रहके ही country को serve कर रहे है तो उनसे related जो भी laws होंगे जो भी नियम होंगे उसको form करने का जो power है उसको form करने का जो एक पावर दी गई है एक नियम दिया गया है वो सिर्फ और सिर्फ किसके लिए दिया गया है पार्लिमेंट के लिए यानि कि only पार्लिमेंट can legislate or make laws for extra territorial legislation extra territorial का मतलब ह जो भारत की सीमा से बाहर का matter आ जाता है इसको 2011 में सुप्रीम कोट ने जीवी के इंडस्ट्रीज वर्सेज इंडस्ट्रीज वर्सेज आईटी आफिस इस फैसले में इस वर्डिक्ट में क्लियर कर दिया था कि जो government of India मतलब basically हम यह बात करें कि जो हमारा parliament है वो parliament के उपर जो power bestow की गई है extra territorial legislation की यह absolute नहीं जबकि यह सिर्फ और सिर्फ Indian citizens के लिए अपनी के बाद ठीक है तो यह सिर्फ और सिर्फ Indian citizens के respect में ही legislative power दी गई है extra legislative power जो है extra territorial legislation के लिए so it is something like this उसके बाद आजाता है कौन से ऐसे मामले हैं जिसमें legislative rights को distribute किया गया है तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं distribution of distribution of legislative rights तो legislative rights के distribution की हम लोग बात कर लेते हैं अब legislative rights के distribution में अगर देखा जाए तो सबसे पहला हमारा जो बनता है वो है union list अब सबसे पहला जो union list है वो क्या है देखे union list में आ जाता है defense, banking system, foreign affairs, atomic energy, currency, census, interstate trade, commerce, businesses, insurance, etc. तो ऐसे कुल मिलाके 100 मामले हैं, 100 matters हैं, जिनके उपर सिर्फ और सिर्फ union list में जिनको रखा गया है, यानि कि सिर्फ और सिर्फ पार्लेमेंट के पास legislative rights है, legislative powers, अच्छा, defense क्यों? जैसे कि for example, अगर enemy के against, enemy attack के against, for example, हिमाचल प्रदेश को prevent करना है, तो उतरा घंड को भी उ आमला, state list में नहीं जाएगा, यानि कि state decide नहीं करेंगे कि किस लेवल की production चाहिए, या फिर BSF ही लगेगी वहाँ पे, या फिर सिर्फ आप भी ही लगेगी, या air force कब जाएगी, तो उसमें state का कोई लेना दिना नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ union matter है, उसी प्रकार से foreign affairs होग यानि कि यह वो मामले हैं जिनमें uniformity चाहिए, पूरे throughout uniformity की requirement है, पूरे देश भर में ऐसे नियम जिनमें uniformity की जरुवत है, जिनमें सद भावना की जरुवत है, बराबर होने की quality की जरुवत है, तो इसको हम लोग union list में देख रहे हैं, उसके बाद आता है state list, जैसे public order public health हुई, sanitation हुआ, agriculture हुआ, local government हुआ, gambling हुआ, ऐसे बहुत सारे matter हैं और कुल 61 ऐसे matters हैं जो की state list में रखे गए हैं, और state list में रखे हुए matters पे legislate करने का काम सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ स्टेट legislative का है, state legislation का है, और सिर्फ और सिर्फ state legislative assemblies ही इसमें participate कर सकती है, so that is why state list में यह आता है, उसके अलावा आप देखिए, जैसे for example, गुजरात की बात कर लें, तो गुजरात में क्या है, कि आपका ban कर दिया गया है alcohol, liquor ban है, वैसे ही बिहार में भी liquor ban है, लेकिन उनके adjacent states की बात करने जैसे राजस्थान में है, तो राजस्थान में liquor ban नहीं है, right उत्तर प्रदेश में liquor ban नहीं है, ऐसा होने का कारण यह है क्योंकि यह public health की domain में आता है, और इस matter के उपर बनाने का जो right है, लेजिसलेट करने का right है, जो power है वो सिर्फ और सिर्फ स्टेट लेजिसलेशन को डी गई है, उसके अलावा यानि कि यह depend करता है state to state, अब जैसे च्छतिसगर का example है, च्छतिसगर में अनुसूचित जन जातियां बहुत जादा है, यानि कि scheduled tribes का number जादा है, percentage population जादा है, so that is why अब tribes में क्या होता है, उनका खुद का कुछ, for example, norms होते हैं, उनके खुद के कुछ traditions होते हैं, उनके खुद के कुछ agricultural patterns होते हैं, right, तो इन में union, uniformity लाने की कोशिश ना ही करें, तो matter है, इसी लिए इस matter को भी वहाँ पे रखा गया है, state list में ही रखा गया है, उसके बाद आ जाता है concurrent list, concurrent list का मतलब है, दोनो, concurrent दोनों में आने वाले, तो यह दोनों में आने वाले matters हैं, कहने का मतलब यह है कि इन matters के उपर, चाहे वो Indian Parliament हों या फिर state legislative assemblies हों, यह सभी के सभी legislate कर सकते हैं, सभी के सभी आपका laws frame कर सकते हैं, यह power दी गई है, so criminal law and procedure, civil procedure, marriage and divorce, family planning, education, population control, etc. आपने सुना होगा, UP में population control का जो bill आने वाला था, वो काफी ज़्यादा चर्चा में था, और उसको लेके काफी ज़्यादा गर्मा-गर्मी बहस भी हो रही थी, तो आप सोचेंगे कि यह तो concurrent list में है, तो क्या यहाँ पे union से कोई लेना देना, union government विचार कर रही है, वो ल पॉर्डिंग नहीं था, वो punitive by nature, that is why उसका इतना oppose हो रहा था, but overall India requires a population control bill, a population control law, भेरहाँ, तो यह concurrent list में आए, इसमें क्या है, कि यह, इसमें uniformity की requirement है, desired है, लेकिन essential नहीं है, अच्छा होगा कि जैसे पूरे देश में एक ही civil code हो, एक ही civil procedure हो, एक ही criminal laws हो, लेकिन, marriage जैसा matter है, तो marriage क्या, अलग-अलग tribes में, अलग-अलग traditions है, तो uniform आप नहीं मान सकते हैं, separation का भी अलग-अलग tradition है, तो आप uniform नहीं मान सकते, you cannot control it as uniformity, it is desired although, चाहत है ऐसी, लेकिन जरूरी नहीं है कि ऐसा हो, because India believes in unity in diversity, not unity in uniformity, हम uniform में इसलिए एक अत्रित नहीं है, हम में नहीं है, हम uniform नहीं हैं, diversified हैं, इसलिए इसमें भी हमें एकता है, भारत का सम्विधान इसी में यकीन रखता है, विश्वास रखता है, बहराल, सवाल यह उठता है कि state list पे क्या सिर्फ और सिर्फ state legislative assemblies ही legislate कर सकते हैं, क्या उनी को power है, जी नहीं, यह है normal circumstances में, ठीक है, य यह है normal circumstances में, अगर abnormal circumstances होंगे, तो फिर parliament टेक ओवर कर सकता है, उसको हम आगे चलके discussion करेंगे, अग्ली स्रैट्स में, वहराल, concurrently इस बावन है इन नमबर, अच्छा, एक छोटा सा आप यह भी देख लीजे, Residuary Matters, तो Residuary Matters को भी हम लोग जान देते हैं, कि यह क्या है, तो Residuary माम ले, Residuary Matters क्या होते हैं, यह वो हैं, जो कि ना तो Union List में हैं, ना ही State List में हैं, और ना ही Concurrent List में हैं, तो इन में से किसी में भी ना हो, तो इन में से किसी में भी नहीं होने वाले Matters किसमें आएंगे Residuary Matters में आएं ठीक है? यह वो subjects है यह वो matters है जो तीनों में से किसी list में नहीं है और सवाल यह उठता है कि फिर इन मामलों में legislate कौन करेगा तो वो सारी की सारी power किसको दे दी गई है? पार्लिमेंट को दे दी गई है. अच्छा USA की बात करें United States of America तो यह states को है तो यह federalism का अलग ही shining example है बट इंडिया में dominance किसको दी गई है? पार्लिमेंट को तो इन Residuary Matters के उपर कौन legislate कर सकता है? फार्मर्जॉम्टी बहराद आगे बढ़ते हैं उसके बाद देख लेते हैं parliamentary legislation in states मैंने क्या कहा था? कि state list में कुल 61 मामले हैं जो की mentioned है लेकिन जरूरी नहीं है यह सिर्फ और सिर्फ normal circumstances में normal situation, normal condition में state legislative body, state legislative assembly इस पे laws बनाएगी अब कौन से वो abnormal situations है जिसमें parliament जो है वो take over कर सकता है legislative role के मामले में तो उनमें देखिए सबसे पहला है article 249 इसमें क्या है? कि resolution passed by raja sabha by special majority देखिए raja sabha जो है वो हमने देखा था upper house of the parliament है और इस upper house of the parliament में जो members हाते हैं वो सीधे सीधे state representatives होते हैं तो अगर मान लीजी state representatives मिलके यह हम यह बोले raja sabha मिलके national interest में यह important है कि यह किस में होना चाहिए? national interest में होना चाहिए national interest में resolution passed करते हैं और वो भी simple नहीं special majority से यह तो थर्ड present and voting and effective majority तो अगर यह इसके साथ में यह लोग करते हैं pass तो फिर क्या होगा parliament के पास में एक power आ जाती हैं जिस पे वो legislate कर सके state मामलों confused? let me give you an example मैं आपको एक example से समझाता हूँ देखिए 1980s में पहले भी मैं एक example दे चुका हूँ यही वाला 1980s में क्या हुआ था? कि जमू और कश्मीर राजे में militancy broke out militancy का मतलब यह हुआ कि जो वहां का यूथ था वो terrorist activities में involved हो रहा था insurgency वाले मामले आ रहे थे वहां पे काफी जादा जो आसामाजिक तत्व हैं अपनी पकड़ बना रहे थे तो militancy वहां पे पूरी की पूरी पैर जमा चुकी थी right? militancy broke out huge opposition of government और government policies हुआ या फिर हम यूँ बोलें properties हुआ उन सब का बहुत जादा तोड़ फोर मच रखा था यानि कि law and order की धज्जियां उर गई थी अब अगर आप law and order की बात करेंगे तो law and order तो state list में आता है right? ये state list में आता है तो हुआ ये कि उस समय उस समय ये एक resolution पास किया गया राजसभाद वारा और राजसभाद वारा इस resolution के पास होने के बाद में एक नियम बनाया गया parliament द्वारा और parliament ने take over कर लिये ये इस law and order मामले पे और फिर जो matters जो laws हुए जो laws पास किये गए वो सिर्फ और सिर्फ किस के regarding पास किये गए law and order के सिर्फ और सिर्फ पार्लिमेंट द्वारा और वो वहाँ पे लागू हुए अब सवाल ये उठता है कि laws की validity क्या है जो laws की validity की बात करें कि इनकी validity है one year की उसके बाद वो labs हो जाएंगे सवाल ये उठता है कि one year बात continue करना हो तो क्या हो अगर एक बार बात वापस से continue करना है तो another resolution वो resolution राजसभा में ही पास हो गए इन राजसभा only और वो भी special majority से by special majority राजसभा में special majority से आप इस resolution को वापस से पास करा लीजे इस demand को फिर से एक साल के लिए आ जाएगा और ऐसा आप n number of times कर सकते हैं n number of times n number of times ऐसा कर सकते हैं इस पे कोई upper limit नहीं है हाँ ये जरूर है कि जितनी बार आप इसको extend करेंगे उतनी बार आपको राजसभा में resolution लेके आना पड़ेगा special majority से पास कराना पड़ेगा national interest के मद्दे नजर रखते हुआ उसके बाद आता है article number 250 ये है during a time of national emergency ये सारे provisions हम देख चुके national emergency के वीडियो बना हुआ है playlist जाके चेक कीजे आपको मिल जाएगा तो अगर हम लोग बात करें national emergency की तो national emergency के दोरान ये एक normal situation नहीं है ये है क्या basically abnormal situation not a normal situation abnormal condition, abnormal circumstances तो इस abnormal condition में abnormal situation में abnormal not so normal scenario में circumstances में जो भी laws यहां से निकलते हैं उनकी validity क्या है national emergency में रहेगी plus six months from revocation of national emergency I hope आप समझ गए यानि मान लीजे national emergency चल रही है देश में अभी आज national emergency खतम होती है तो आज से लेके छे महीने तक उसकी law की validity रहेगी उसके बाद वो खतम हो चुका राइट अच्छा तो ये है about national emergency के दोरान तो national emergency के दोरान भी आपने देखा था कि parliament जो है वो legislative role अपना लेता है states के लिए तो states के लिए भी जो laws pass होंगे वो parliament जोरा ही pass किये जाते है अगला है article number 252 ये है on the special request of states देखिए national emergency में acquire कर लिया अब special request अगर states खुद बोलता ही नहीं साब आप कीजिये legislative role आप ले कीजिये तो ऐसा किया जा सकता है देखिए ऐसा हुआ था 1976 में एक law आया था और वो था Urban Land Sealing Regulation Act तो Urban Land Sealing Regulation Act 1976 ये जो आया 1976 के act में हुआ ये था कि 11 कुल ऐसे states थे जिन्होंने request की किसको center को किसाब आप एक काम कीजिये प्लीज आप एक Land Sealing के रिगारिंग एक्ट लेके आये तो पारलिमेंट ने का ठीक है कोई बात नहीं दीजे हमें ये hand over कीजे जब ये matter hand over हुआ तो इसका मतलब ये हुआ surrender हो गया यानि किसाब हमसे नहीं हो रहा आप कर दीजे तो ये surrender कर दिया कौन सा माम लेको कौन से माम लेको Urban Regulation माम लेको ठीक है Urban Planning माम लेको जो की था state list में कहां transfer कर दिया union list अब ये वापस से center चाहे तो इनको दे सकता है बट इन्हें मिलेगा नहीं center अगर चाहे तो ही दे सकता है एक बार surrender करने के बाद बट इन्हें automatically नहीं मिलेगा यानि कि अब ये लोग इस में इन matters में legislate नहीं कर सकते बिकाज ये एक तरीके की incompetence ही है right incompetence है sorry so ऐसा हुआ था 1976 में जो Urban Land Ceiling Regulation Act आया था उसके तहर अच्छा ये जो act पास हुआ ये सिर्फ उन 11 requested states में ही लागू होगा यानि उन 11 states में ही लागू होगा 11 के अलावा नहीं तो ये सिर्फ और सिर्फ 11 states में लागू होने वाला है ये ध्यान लखिएगा जिन्होंने request की है मतलब ज़रूरी नहीं 11 करें एक से ज़ादा भी कर सकते हैं बस एक से ज़ादा होने चाहिए तो पहली चीज़ जिन states ने request की है उनहीं में लागू होगा दूसरा यहाँ पर एक बार जब वो matter surrender हो गया तो अब ये फिर center के उपर है वो चाहे तो इसको वापस से उनको return कर सकता है उस matter को बट गर नहीं करता तो states उसको get back नहीं कर सकते उन matters के उपर union ही या parliament ही legislate कर देगा यही powers है इसके अलावा और भी बहुत सारे थे examples अगर हम लोग बात करें तो wildlife protection act wildlife protection act जो कि 1972 का था yes 1972 का था उसके अलावा देखा जाए transplantation of human organs देखे transplantation of human organs इसको regulate करना बहुत ज़्यादा जरूरी हो गया था क्योंकि बहुत ही ज़्यादा यह शिकायते आ रही थी देश-भरसे देश व्यापी problem हो गई थी इसलिए इस act को 1994 में लागू किया गया तो यह सारे के सारे और पॉबिक हेल्थ में आता है transplantation of human organs but still agreements देखिए कुछ मामले ऐसे होते हैं जो कि internationally मतलब agreements बनाए जाते हैं जैसे कि अगर बात की जाए तो 2005 की बात है 2005 में जो UN convention of protection of corruption या हम यूँ बोले UN convention on corruption वो Indian government ने क्या किया था sign किया था sign करने के बाद में इसे ratify किया जाता है यानि इसे accept किया जाता है और इसको ratify किया गया था 2011 में 2011 में ऐसा हुआ था अब जब 2011 में accept किया Parliament ने ratify किया तो ये Parliament के उपर binding हो जाता है कि ये एक law ले गया है लेकिन अगर बात की जाए corruption और law and order की तो ये तो state list में आता है जैसा कि आप यहां पे देख सकते हैं है ना public order में आता है तो इस पे सवाल ये उठता है कि union government या central government कैसे एक law लेकिए आ सकती है ये लेकिए आ सकती है जब वो article 2000 sorry 253 को invoke करे टब ऐसा हो सकता है तो anti-corruption जो bodies हैं वो set up की गई थी लोकायुक्त और लोकपाल इनको set up किया गया था states के अंदर और ये basically और कुछ नहीं watchdogs है of the center in the state that's what happened ठीक है एक चीज और ध्यान रखिएगा कि national emergency की एक चीज में थोड़ा सा skip कर गया था यहां पे मैं बताना चाहूंगा कि देखिए national emergency के दौरान national emergency के दौरान जो आपके रहते हैं नियम बनते हैं उनकी validity six months होती है यह हमने देख लिया था बता दिया था यह लेकिन president rule भी तो लगा रहता है ना तो president's rule के दौरान भी तो जो parliamentary bodies है या हम यूँ बोले कि parliament खुद है इंक्लूडिंग लोगसभायन राजसभा यह क्या करते हैं यह legislative powers assume कर लेते हैं state के अंदर so president's rule के दौरान यह होता है अब यह जो president's rule के दौरान laws बनाये जाते हैं इनकी validity infinite होती है validity infinite लेकिन validity infinite रहेगी तब तक तब तक समय तक until अगर मान लीजे जो new state legislature है वो आके इसको delete न करते हैं अगर new state legislature आके इसे delete कर देता है repeat कर देता है तो फिर इनकी validity खतब लेकिन इनकी validity तब तक रहेगी देखिए वहाँ पे क्या था validity six months की थी national emergency में पास किये गए loss की लेकिन यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे आपका सिर्फ मतब इन्फाइनेट समय के लिए रहेगी अनंतकाल के लिए रहेगी तब तक जब तक newly appointed state legislature इसको delete न करते हैं तो यह था parliamentary legislature in the states तो यहाँ से एक चीज हमें समझ में आती है कि जो parliament है उसकी supremacy है over state तो state को जो legislative powers है उससे में हमेशा supremacy दी जाती है किसको? Parliament को आईए next देखते है control of center over state legislation अब हम लोग ज़रा control की बात कर लेते हैं एक तो हमने देखा अभी तक कि dominance किसका है अब हम लोग बात करेंगे control की कि control कैसे करता है center state legislation जैसे की for example कुछ bills होते हैं जिनको president के लिए reserve कर लिया जाता है by the governor तेंके कुछ mandatory और कुछ किये जा सकते हैं कहने का मतलब ये पूरे के पूरे mood of the governor पर depend करता है और जो bills reserve कर लिए गए president के लिए हम जान चुके हैं पहले वो उसमें फिर absolute majority आ जाती है to the absolute majority absolute veto power आ जाती है to the president अब वो जैसा चाहें उस पे act कर सकते हैं तो इसमें कुछ बदब binding वगरा कुछ नहीं होता तो देखिए अच्छा उसमें भी president को भी aid and advice follow करनी पड़ेगी central council of ministers की तो ये बात हमेशा ध्यान लखने वाली है तो reserving bills for the consideration of president अब इसमें कौन-कौन से हैं जैसे मान लीजे कि जो state government है वो restrictions लाना चाहती है freedom of trade and commerce तो freedom of trade and commerce के तहत अगर लेके आना चाहती है तो ये बिलको preserve करना जरूरी है भाई है ना इसको रोकना जरूरी है रोकना in the sense की इसको reserve करना है president के sign के बाद ही इसको pass किया जाएगा उसके अलावा मान लीजे article 31C इसके under में यानि की 31C जो हुआ ये हुआ आपका दो DPSPs को effect में लेके आने का कौन से दो DPSPs 39A 39B sorry and 39C तो इन दो DPSPs को effect में लाने के लिए भले ही violation हो जाए भले ही violation हो जाए किसका article 14 and 19 right to freedom of speech and expression और उसके अलावा right to freedom basically और उसके अलावा right to equality तो भी आपको क्या करना पड़ेगा consent की requirement होगी right उसके अलावा article 31B के under भी अगर कोई आप law लेके आते हैं इसका मतलब यह हुआ कि किसी भी law को आप 9th schedule के अंदर place करना चाहते है 9th schedule में जो भी law placed है उनका कोई judicial review नहीं होता तो भी आपको consent की requirement है right और अगर आपको किसी की private property acquire करनी है तो भी आपको consent की requirement है तो यानि कि यहां पे भी साफ साफ clear cut दिखाई देता है कि जो union parliament है union level पे central level पे उसका dominance हमेशा जादा है with respect to the state तो यह एक बहुत ही एहम रोल है और यहां पे bills को reserve किया जा रहा है इस तरीके से control assert किया जा रहा है उसके अलावा हम लोग देख चुके हैं कि money bills और हमने बात किया था वो bills जो state द्वारा पास हो रहे हैं और judiciary को concern करते हैं उनको भी reserve किया जा सकता है उसके अलावा requiring previous sanctions वो हमने देखी लिए article 31 A, B, C इन सब को इन सब के अंडर अगर कोई act आना चाह रहा है या bill पास कराना चाह रहा है state legislature तो उसके अलावा financial emergency के दौरान जितने भी money bills हैं सारे के सारे bills हैं वो president के consideration के लिए reserve कर दिये जाते हैं तो इसका मतलब यह हुआ साफ साफ कह सकते हैं कि legislative मामलों में legislative matters की अगर बात की जाए legislative relations की बात की जाए तो इस relation में दोनों बराबर नहीं है साफ इन matters के अंदर जो dominance है वो dominance किसका है is of center over state तो state से अबव center का domination है यहाँ पे next एक छोड़ा सा हम लोग segment है उसको देख लेते हैं दो doctrines देखेंगे doctrine of pith and substance दूसरा है doctrine of doctrine of colorable legislation अब देखी यह क्या है हुआ यह था यह supreme court के verdicts हैं और supreme court ने ही इनको दिये है propounded by supreme court propounding ठीक है supreme court ने ही इनको लागन किया इनको इनको इबारे में बताया इनको दिया तो doctrine of pith and substance की बात कर ले 1950 का दौट था राजस्थान गॉवर्मेंट ने एक नियम पास किया था 1950s में राजस्थान गॉवर्मेंट ने एक नियम पास किया था और एक एक्ट लेके आय थे law लेके आय थे जिसमें ये था कि ये लोग public health को promote करने के लिए basically इनका काम क्या था public health के promotion के लिए इन्होंने कहा कि देखो साहब ऐसा है कि रात को 10 बज़े से लेके 10 पीम to 6 अम 6 बज़े तक कोई loud speaker नहीं बज़ेगे कोई भी loud speaker नहीं बजने चाहिए और ये नियम रहेगा मामला court तक गया और court में जब गया ये तो GC चावला GC चावला वर्सस स्टेट ऑफ राजस्थान तो GC चावला वर्सस स्टेट ऑफ राजस्थान 1959 में ये फैसला आया और इसमें कहा सुप्रीम कोट ने कि भी पताईए प्रॉब्लम क्या है तो जो पेटिशनर है उसने कहा कि जो राजस्थान गॉवर्मेंट है वो competent ही नहीं है इस मामले में नियम लेके आने के लिए लॉव लेके आने के लिए तो सुप्रीम कोट ने कहा कैसे उन्होंने कहा देखिए साब इसमें loudspeaker की बात हो रही है loudspeaker communication में आता है और communication जो है वो आपका union list का part है तो ये लोग union list से कैसे बना रहे है union list में mentioned matter पर कैसे law बना रहे है सुप्रीम कोट ने का बात सही है लेकिन अभी तो आजादी को 12 साल बीते हैं और अभी तो एक तरीके से nascent stage में है और ऐसा हमेशा होगा कि जो state legislative laws लेके आएंगे वो कहीं न कहीं हो सकता है कि coincide करें या फिर हम यह बोले कि intersect करें union list में रखे रुए matters को लेकिन आप इसके pit and substance को देखिए आप इसकी feel को देखिए आप इसकी feeling को देखिए ये communication के उपर नहीं चाह रहे है ये public health को promote करना चाह रहे है और public health को अगर promote करना चाह रहे है तो फिर वो क्या गलत है ये तो income आमला है ना ये तो matter कहां पे mentioned है ये तो आपका matter mentioned है clearly state list में तो आप feel को देखिए आप words पे मत चाहे तो ये था doctrine of pit and substance उसके लावा एक और doctrine दिखती है doctrine of colorable legislation ये दिया गया 1961 के बहुत ही famous case मूपिल नायर versus state of kerala तो मूपिल नायर versus state of kerala 1961 इसमें जो supreme court ने validic दिया था वो ये था अब देखिए हुआ क्या था केरला government जो थी उसने शुरू कर दिया था एक land tax ठीक है तो land tax ये लोग लेते थे अब ये land tax क्या है आपके पास जमीन है आपको tax देना पड़ेगा अब सब जमीन तो आपने ठीक है लेकिन आपके पास पुष्टों की है अब मान लीजे जादा है तो बहुत जादा देना पड़ेगा लोग उनको 50-50 हजार tax देना पड़ता था उस समय का पचास हजार आप समझे कितना जादा था अगर नहीं दे पाए तो उस land को confiscate कर लिया जाएगा स्टेट द्वारा उसको acquire कर लिया जाएगा मामला पहुंचा सुप्रीम को सुप्रीम कोट ने कहा कि आप क्या चाह रहे हैं उन्होंने कहा देखो यह tax नहीं दे पा रहे हैं तो आप उनकी land ले ले रहे हैं तो सुप्रीम कोट ने कहा आप ऐसा कर नहीं सकते आपका primary aim है और उस समय यह याद रखी गए यह वो दौर है जब right to property fundamental right था तो सुप्रीम कोट ने कहा कि मतलब आप कर क्या रहे हो आपने आपने basic लिए बहुत ही हास्यास्पत बात है क्योंकि आप देखिए कि उस समय यह लोग constitutional तरीके से तो land नहीं ले सकते थे मर्जी के खिलाब क्योंकि यह fundamental right है तो फिर इन्होंने क्या loophole निकाला इसमें loop around निकाला इन्होंने land reforms act के तहट land tax एक impose किया अब उस land tax को अगर आप pay नहीं करते हो और rate of interest बहुत high थी और definitely आप pay नहीं करोगे तो आपकी जो जमीन है उसको जब्त कर लिया जाएगा तो Supreme Court ने कहा आप चाहते क्या हो आप चाहते हो इनकी land acquire करना लेकिन आप बिना compensation दिये कर रहे हो उल्टा आप इनसे पैसा और ले रहे हो तो बिना compensation दिये आप इनकी land को acquire नहीं कर सकते इनका fundamental right है और ये करना सरा सर गलत है that is why आप इसको तुरत प्रभाव से बंद कीजिए और ये हुआ था मुपिल नायर वर्से स्रेट आफ केरला के इसमें doctrine of colorable legislation क्या है कहने का मतलब है कि जो आप directly नहीं कर सकते उस समय directly नहीं कर सकते क्या नहीं कर सकते directly कि किसी की भी जमीन है उसको आप हरप नहीं सकते बिना compensation के जो आप directly नहीं कर सकते हो आप indirectly भी नहीं करेंगे मतलब आप legislature ऐसा लेकिया है कि उसको color दूसरा दे दिया मतलब हमारे आप बिहार में कहावत है Sierra Uheba Puch Ramalaba तो यह वही कहानी होगे कि आप चाहते कुछ और है और आप कर कुछ और रहे है है ना So legislative legislative powers जो है आपकी वो इसने नहीं दी गई कि आप कुछ भी मतलब मामला लेके आएंगे और उसको accept किया जाएगा No It should be just and fair and it should be transparent So that is why colorable legislation की बात यहाँ पे निकलके आती है So I hope आपको यह सारी चीज़े समझ में आई हो and कुल मिला के मामला यही है कि जो dominance है वो सिर्फ और सिर्फ Parliament की है over legislative matters with respect to state Next video में हम लोग administrative matters की बात करेंगे and I hope आपको पसंद आया हो वीडियो पसंद आने पे like कीजेगा like जरूर कीजेगा and share कीजेगा जितना हो सके इसे और channel पे नए है subscribe जरूर कीजेगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत वंदे मांतरा